अस्सलाम अलेकूम आप देख रहे हैं दुआ का किचन तुम्हें बना रही हूँ आज लाहोरी फिश फ्राइ तो चले स्टार्ट करते हैं लाहोरी फिश फ्राइ बनाना लेकिन इससे पहले अगर मेरी चैनल पर न्यू है ना तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजेगा और यह पसंद आए तो लाही जरूर कीजेगा फैंडी और फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर कीजेगा तो चले करते हैं स्टार्ट फ्लाहोरी फिश फ्राइ बनाना में इस पर थोड़ा सा नमक टेलूंगी 1 टेबली स्पून देलूंगी अधर लसन पेस्ट अच्छा चार लेमन का जूस ले लूंगी क्योंकि लेमन से जो खटास आती है मचली में उसी का ही जायका होता है जब तक मचली में लेमन के खटास और नमकीन ना हो मचली तो फिर मजा नहीं आता खाने में इसलिए इससे थोड़ी तर पहले ना आप नमक अधर गलसन पेस्ट और लेमन का जूस लगा कर रगते तो इससे मचली जब अब करेंगे ना तो अच्छे से नमकीन हो दोगी अदर से बस अब हम इस गोने की मिक्स करिंगे और इसमें हातों की मदद से ही मिक्स करूंगी अच्छा मचली को है ना पहले मैंने इसको अजवाइन और नमक से ना पहले अच्छे से दो लिया था थोड़ी तिर रख लिया था अजवाइन और नमक में और फिर उसी से थोड़ी तिर पाद इसको मैंने अच्छे से वाश कर लिया था वाश करने के पाद देखे कैसी वाइ अग्रकलसन पेस्ट, लेमन का जूस और नमक लगाकर इसको में आदे घंटे के लिए रख दूँगी अच्छे हैं यहाँ पर मचली को मेरिनेशन करते वे 30 मंट हो चुके हैं रेस्ट देरते वे 30 मंट हो चुके हैं अब इसमें मैं डालूँगी कुछ मसाले जिससे स्पाइसे हमारी मचली बने तो इसके लिए मैं रिया है यहाँ परा 1-2 तीस्पून लाल मिर्च पाउडर 1-2 तीस्पून धनिया पाउडर थोड़ा सा हल्दी पाउडर 1 तीस्पून कुटेवी लाल मिर्च 1 तीस्पून कुटाओवा धनिया 1-2 तीस्पून कुटाओवा जीरा 1-2 तीस्पून गरम मसाला पाउडर 1-2 तीस्पून अजवाएन थोड़ा सा फूड कलर 1 तीस्पून लिए मैंने सूखी मेथी इसे हातों की मदद से इस तरह से करके अब इन सब को मैं हातों की मदद से मिक्स कर लूँगी तो यहाँ पर मसालों के साथ मचली को मैंने मिक्स कर लिया है और अभी से फिर आदे घंटे के लिए में रेस्ट दे दूँगी अच्छ अब यहाँ पर मुझे तयार करना है बेसन का घोल मिक्स करनी के बाद ही हम मचली को फ्राइ करेंगे तो बेसन का घोल मिक्स करने के लिए यहाँ पर मैंने बेसन लिया है एक टाप क्योंके बेसन को छान के ही न हम इसका घोल तैयार करेंगी वरना यह आपको पता है इसमें गुट्लियां से बनी वी होती है तो फिर वो जब हम बेसन गोल इसका मिक्स करते ना तो गुट्लिया गुट्ली से आती है तो पस यह हम इसको पहले चान लेंगे ताकि बिल्कुल बार एक सा पॉडर की तरह हो जाए इसके बाद इसका हम गोल तयार करेंगे अब बेसन में डाल दूँगी फाफ टी स्पून नमक फाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर इसे मिक्स कर लेंगे अब मैं इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालूंगी और इसका गोल सा तयार करूंगी गोल इसका बिलकुल स्मूधी सा तयार हो ताकि मचली जो है वह अच्छे सडीप हो जाए इसमें तो यह थोड़ा सा थीक है मजीद और इसमें पानी की शरूर रहते है तो इसमें थोड़ा सा और पानी डाल देंगे तो यह देखिए कितना स्मूध सा इसका गोल तयार हो चुका है बस इतनी सी थिकनेस चाहिए इसकी इतनी थिकनेस चाहिए हमें अच्छे दिम मचली को यहाँ पर मेरे मसाला लगाया था और इसे मेने 30 में के लिए रैस्ट दे दिया था यह इसको 30 में हो चुके है अब हम इ अब इसमें हम कोटिंग करेंगे मचली की इस तरह से बस यहां पर हुआ हो मचली फ्राइ कर लेंगे अच्छा फ्लेम जो है ना मैंने इसकी दर्मियानी रखी हुई है ज्यादा हाई पर नहीं रखा तो इसे में पां से साथ मिंट पकाऊंगी एक साइट और पां से साथ मिंट पकाऊंगी दूसरे साइट तो बस अब हम इसे पलट देंगे अच्छा कलर आया है मचली का बस दो साइट से साइट करना है और इसे निकाल लेना है तो बस दूसरे साइट से स्टाई हो चुकी और अब हम इसे निकाल लेंगे तो इसमें आपको तिखाओंगे अब हमारी लाहुरी फिश बनकर तयार हो चुकी है इसे में आपको तोड़ के वह दिखाते हूं कि अंदर से किस तरह से पकिए ठीके यहीं देखें कितनी अच्छे से नितर से पकर तयार हुई है हमारी फिश तो बहुत ही हमारी लाहोरी फिश फिश प्राइ बनकर तैयार हो चुकी है बहुत क्रिस्पी और मजए की बनिगेए तो में आज की पसंद आई को पसंद आई होगी데 सब्सक्राइब को